हाई फ्रेंड्स असलाम अलेकुम कैसे हैं आप सब वेलकम बेक टू माई चैनल शेक गुलनास व्लॉग तो आज है मार्च 6 मंडे और हम आज निकले हैं खाने के लिए बंगाली फूड बंगलादेशी फूड जो बंगलादेशी फूड होता है फीच वगड़ा वो खाने के लिए तो फर्स तो हम तो जा रहे हैं मैनुवल पे स्टार वेन्यू पे शरीफ भाई और भावी को पिक कर मैनुवल के पास में उनका वेट कर रहे हैं शरीफ भाई और भावी का तो शरीफ भाई और भावी नीचे आ गए और ये लोग जैसे ही नीचे आते हैं अपने घर के भर से नीचे आते हैं तो सारी बिल्ली जो कंपाउंड की सारी बिल्लिया होती है वो उनको घेर लेती है लुए बिल्ली को खाना cat food डालते हैं उनके पास खुद की चार-5 बिलिया हैं फिर भी वह बाहर के जो बिल्लया होती है उनको भी cat food डालती है तो देखो यहां पर भी एक बिल्ली को उन्हें ने cat food दिया है और वो कैसे खा रही है तो अभी हम आ गए होटेल में तो ये होटेल में आपको बता देतू जैसे के अभी हम जिद्दा में हैं तो बवादी में आपको ये बांगलेदेशी होटेल मिलेगा और मुस्तवा भाई को लेके अभी हम आ गए और हमने और भी कर दिया है तो यहां पे खाना आ गया है दो टैप का कुछ फिश था जैसे कि मैं फिश नहीं खाती हुट मेरे लिए था चिकन कड़ाई और सिकंदर अपने लिए मंगाया था हलीम और सबजी था दाल था मेरे हम लोगों ने खाना इंजोई किया और सिकंदर को तो जबाऊ यह दो हैं बंग्णादेश्य रेस्टबिन में जैसा पीज़ गाया था उस दिन तो आज हम लोगों ने खाया है बंग्लादेशी फूग क्या आप कर दिये टेबल की एक मचर ने भी काट लिया मुस्टफा को गाल पे मचर बर्मयाग था मचर का नाम बर्मयाग था बर्मया मचर तो रुमस थाया है हमने शरीब भई तुमने कह थाया रुमस रुमस था रुमस और चिकन खाली मरता था रुटी था चाव तु तुमने क्या खाया तुमने बस चिकनी खाया यह चिकन खा थीए फिश और मीट नहीं खाती है यह खाया यह खाया ठीकिकि इसके साथ भी ने सिफ रुटी खाया और फिश खाया चलो बाई गाई तो अभी हमारा खाना हो गया है और अब हम निकल गए है घर जाने के लिए जैसे के मैंने बताया आपको कि अभी हम लोग जिद्दा में है तो यह रेस्टरेंट है बावादी में ठीक है और यह रेस्टरेंट का नाम है मेजबान हाउस तो जो फिश लवर है बांगले देशी लवर है वो उनके लिए यह बेस्ट रेस्टरेंट है चिकन के आइटम भी मिलते है मतलब चिकन कराई मैंने लिया था वह भी मिलता है बट जो फिश लवर है उनके लिए बेस्ट रेस्टरेंट है मेरे जैसे जो फिश नहीं खाते है उनको वहापे सिफ चिकन मिल सकता है फि